सेना के जवानों को दीन दहाले पुल्वामा में मरवाने वालो राश्ट पिता के हत्यारे को सुवह सुवह आरती दिखाने वालो अंग्रेजों से माफी मांगने वालों को बीर बताने वालो मैंने किसी का नाम नहीं लिया है इसलिए बुरा नहीं मारना है जो हत्यारे होंगे उनको बुरा लगेगा जो हत्यारे होंगे उनको बुरा लेगा रास्ट पिता के हत्यारे को सुभा सुभा आरती दिखाने वालों अंग्रेजों से माफी मांगने वालों को बीर बताने वालों सेना के जवानों को कविटा कंप्लीट करने दीजिए सेना के जवानों को दिन दहारे पुलवामा में मरवाने वालों अर्ध सैनिक बलो का पेंशन गटक जाने वालों सेना के ताबूत में गोर कमिशन खाने वालों एलिजा बेच के मौद पर देश का जंडा जुकाने वालों अरे सच से क्यूं घबराते हो और सच सुनते हूं क्यूं भाग जाते हो जान्नबाद मानिया सदा से शुरुज कान पाई जिसने पुंजी और कर्परेट के गर्षोड के माध्यम से मानियों के से मिल करके लोकतंत्र के तमाम संस्थाओं को अपने चंगूल में ले लिया है महदे महदे आज जो हमारे मानिय मुख्यमंत्री जी बोलते हुए इस बात तो कहते हैं के मिडिया के लोगों कुछ हमारी भी बात कहो तो महदे मुझे इस देश में 75 साल के लोकतंत्र पर तरस आता है कि एक मुख्यमंत्री की बाद इस देश का अख़बार नहीं छापता वो वहां से उन्हीं की बाद छापता है जिनसे वो पैसा खाता है जिनसे वो पेड न्यूज लिखता है मौद परतिपक्ष की बेचैनी देख रहा हूं उनके चेहरे पे अभी हाल ही में सत्ता जाने का जो दूख है वो असपस्ट जलक रहा है और इसी में वो कई बार अपने लफजों को संभाल नहीं पा रहे हैं और कई बार ऐसे शब्दों का भी इस्तमाल किया जिससे बिहार के लोग तांत्री की वहस्ता और सदन को भी शर्मि मोहदय अभी छे महेंने पहले सरकार बदली है ऑट पहले जो लोग इधर थें अभी उधर हैं हम लोग उधर थें उधर से इधर आये हैं भाशा भी ऐसे ही बदलती रहती है ये राजनीत की खुबसूरती भी हो सकती है या उसके सच्चाई भी हो सकती है हाँ वो तो मालूब है वही तो बता रहे हैं महोद है लेकिन जो हकीकत है उस पर बात करना जरूरी है निश्चित तोर पर इस बार का जो बिहार का बजट है उसकी तारीफ की जानी चाहिए तारीफ करने के लिए कुछ बहुत जरूरी बात है जैसे बजट ने खूल कर रोजगार के बारे में बात किया है। इतने दिनों से हम बजट देख रहे हैं। किंडर का बजट भी हमने हाली में देखा। किसी बजट ने नोकरियों की बात नहीं की। लेकिन मानीय वितमंत्री ने जो बजट पेश किया। उसमें 10 लाख नोकरी देने का संकल्प उन्होंने अस्पश्ट तोर पे दुहराया ये पिछले दोनों बजटों में नहीं दिखाई दिया इसके लिए बिहार के नौजवानों के तरब से मैं इस बजट का तारीफ करता लेकिन मैं माननी अवितमंत्री महोदे से ये भी कहना चाहूंगा कि बिहार के नौजवानों में खुशी का महौल है कि उनको अब नौकरी मिलेगी क्योंकि पिछले दिनों दो करोण नौकरी की जहासा देने वालों ने उनके साथ सिर्फ और सिर्फ धोखाई दिया हम उमीद करेंगे कि आपने जो बजट में वादा किया है उस वादे को शर्फ पुरा करेंगे और बिहार के नौजवानों की जो चीरलंबित मांग और प्रतिक्षा है उसको जरूर आने वाले समय में बिहार की सरकार पुरा करेगी और दस लख नौजवानों को जरूर बिह प्रणार के सरकार सरकादी नौकरी देगी महुदे महुदे बिहार एक क्रशी परधान राज है क्रशी की बहुत क्रशी का बहुत बढ़ा योगदान है जीडीपी में भी क्रशी की भूमिका हमेशा ही अतिमहत्यपुर्ण होती है लेकिन इस बजट में हमने देखा महुदे जब हम लोग बात कह रहे हैं तो हमारे कहने का मतलब ये भी है कि हम अपने ही बजट को समर्द भी करना चाहते हैं क्योंकि हम जानते हैं कि यहीं बजट आने वाले दिनों में बिहार की जन्ता के दिशा और दशा को बदलेगा इसलिए हम बजट को समरिद्ध करना चाहते हैं हमको जो समझ में आ रहा है उससे हम सरकार को भी आउगत करना चाहते हैं और बिहार की जन्ता को भी बताना चाहते ह अगर बिहार के विकास का सपना हम देखते हैं तो उसके लिए क्रिसी के विकास को अपनी महत्वपुर्ण भूमिका में देखना होगा बिना क्रिसी का विकास किये बिना किसानों के आये को बढ़ाए बिहार के विकास की कोई भी कलपना पूरी नहीं हो सकती अब मैं उत्म के तो करूंगा नहीं जिन्होंने कहा था कि 22 तक किसानों का आय दुगना कर देंगे और अभी तक उन्होंने किसी भी चीज का दाम नहीं बढ़ाया किसानों का आय दुगना नहीं हुआ इसलिए किसानों के बारे में बिहार की सरकार को विशेश चिंता करने की जुरत है इस बजट में किसानों के लिए खेती के लिए क्रिशी विभाद के लिए 2782 कौरौन रुपई की वोस्ता की गई है बहुते जो महज इस बजट का 2.8 परतिशथ है मौहदे में बहुत एविन्मरता पुर्वक शरकार का ध्यान इस उड़ा क्रिश्थ करना चाहता हूं कि ये जो बजट का प्रअधान है इस से हम जो किसानों का डेवलप्मेंट का सपना देखते हैं विकास का सपना देखते हैं वो श्याद पुरा नहीं होडा है बिहार के किसानों की चिरलंबित मांग है जिसको केंद्र की सरकार नहीं पुरा करना चाहती है जिसके खिलाफ किसानों ने दिल्ली में बहुत बड़ा एतिहासिक आंदुलन को अंजाम दिया तब 56 इंची की छाती को पीछे हटना पड़ा महोदे महोदे, बिहार अगर देश के केंद्र में आना चाहता है अगर बिहार से मौझूदा सत्ता को देश की गद्दी सा उखार करके फेटना है तो बिहार के किसानों के हीट में बिहार के सरकार को A.P.M.C.S. को लागू करना होगा और मंडी वेवस्था को संपुर्ण तरीके से लागू करना होगा महोदे महोदे हमारी लडाई इस देश कैसे निजाम से है जो देश की संपुर्ण सत्ता पर उसने बर्चसों कायम कर लिया है जिसने पुंजी और कर्पुरेट के गर्षोड के माध्यम संपानी और अडानियों के से मिल करके लोकतंत्र के तमाम संस्थाओं को अपने चंगूल में ले लिया है महोदे महोदे आज जो हमारे मान्य मुख्यमंत्री जी बोलते हुए इस बात तो कहते हैं के मिडिया के लोगों कुछ हमारी भी बात कहो तो महोदे मुझे इस देश में 75 साल के लोगतंत्र पर तरस आता है कि एक मुख्यमंत्री की बात इस देश का अख़बार नहीं चापता वो वहां से उनहीं की बात चापता है जिन से वो पैसा खाता है, जिन से वो पेड नियूज लिखता है महदे, ब्यार में जब तक नहरों का अधोनी के करन नहीं होगा, कद्वन जलाशय का निर्मान नहीं होगा, और महदे मैं जिस छेतर से आता हूँ अहां पर एक परियोजना है, मलाई बराज परियोजना, मैंने माननिय मुख्यमंत्रेजी के समधान यात्रा में भी उस सवाल को उठाया था महोदे उन्हें 180 से वो योजना चल रही है सरकारे आती गई उधर के लोग इधर इधर के लोग उधर होते गए लेकिन महोदे अभी तक वो योजना पुरी नहीं होई महोदे मैं सरकार का ध्याना क सर्टा में थे लेकिन आज मुझे कहने का यह हिम्मत है क्योंकि मैं उमीद करता हूं कि हमारी सरकार हमारी इन मांगों को जरूर पुरा करेगा महोदे मैं आपको बहुत ज्यादा तहे दिल से धन्यबाद देना चाहता हूं कि आपने मेडिकल कोलेजन हस्पिटल का स्थापन करता हूं और उमीद करता हूं क्याने वाले दियों में ऐसे ऐस्पताल और भी खुलेंगे महोदे समधान यात्रा में मुख्यमंत्री जी गय थे निशित तोर पर ये बहुत काविले तारीफ यात्रा रही है कई सारी समस्याओं को हमने सामने लाया और उस पर उन्होंने बह इसे परियास किया रहा है इस परियास के लिए भी मैं सरकार को निवी घन्यबाद देना चाहता हूं मौदे बजट में बहुत सारी चरचायום मौदे मोदे योजना के मामले में एक लाइकक्रrade करोना रुपे का हमारा बजट मोदे मैं चाहता हूं कि इस बजट को भी बढ़ में पुरे बिहार मोहदे अभी जो चर्चा बिजली पर है यह बहुत दुख के साथ काना पर रहा है कि गरीबों के बिजली बिल नहीं जमा करने के वज़े से काट दिया जा रहा है और यह घटना लगतार बिहार में घट रही है और पुछने पर अधिकारी लोग कर रहे हैं क यह इंप्लिमेंटेशन में बहुत बड़ा समस्या है महदे मैं समझता हूं कि इसको ठीक करने के जुरत है बाकि बिजली बील के बारे में मानियमोख्यमंत्री जी ने बताया कि क्रिसी में मात्र 70 पैसा ये 75 पैसा बिजली बिल लिया जाता है लेगिन महदे घर में जो लबाब की सरकार नहीं आम आदमी वाली सरकार जिस तरीके से 200 उनिट बिजली माफ किया है हमारी सरकार को भी गरीबों के लिए इस तरीके से बिजली माफ करने का कोई प्रवधान बिहार की सरकार को लाना चाहिए और गरीबों को इस से रहात देना चाहिए महदे बहुत थ कि हम सरकार को आईना दिखा रहे हैं हमने कहा की धूल तो आपके चेहरे पे हैं और आप आईना क्यों साफ कर रहे था आप किस और दिखा रहे हैं आईना तो आपको देखने की जूरत है मोघ इन्होंने मनदेगा में बजट को कम कर दिया मोघ की셔서 2020 ज़ने में मनेदेगा का बजट 9,464 करोन रुपया था जो 2020-2022 में 89,440 करोन रुपया और इस पर महच 7,000 करोन रुपया हो गया यहाँ तक काम भी नहीं पढ़ाया गया और लगतार मनेदेगा में कुटवति किया जा रहा है यह लोग लगतार मजदूरों की बात कर रहे हैं मन देगा कि में हंड की कटोवती करने वाले के पास ये अधिकार नहीं है कि वो मज़दूरों के बारे में बात कर सके। महोदे किंद्र की सरकार ने सिचाई की योजना में भारी कटोवती की है। पहले 12,954 कटोवती था लेकिन इस बार इन्होंने उसको घटाकर 10,787 कटोवती कर दिया। पिछले दिनों बेगु सराय में दो लड़कों के लड़ाई को दंगा में तबदील कर दने की कोशिश कर रहे थे। उन्होंने बिहार के मजदूरों को धमकी दिया। बिहार के मजदूरों को धमकी देते हुए कहा है कि मनदेगा का पैसा नहीं देंगे। शर्म आनी चाहिए उनको जो मजदूरों के खिलाफ इस तरीके की बैनबाजी करते हैं, मजदूरों के खिलाफ और बोलने का काम करते हैं महदे, देश में आज लोक्तंतर को बचाने के लाई चल रही है देश में लोकतंत्र खत्रे में है ये बाते असपश तोर पे दीख रहे हैं इसलिए आज पुरा बिहार जो कि लोकतंत्र का जन्नी रहा है पुरा बिहार जिसने लोकतंत्र को अस्थापित किया है यहाँ पर किसी भी कीमत से लोकतंत्र की हत्या करने वालों को हम लोग बिहार म नहीं रहने देंगे उसके खिलाफ हमारी लाई चलेगी मोदे मोदे छोटी सी बात है लाइट आपका जल गया है हम जानते हैं कि आप बहुत जल्द कहेंगे कि बात को खतम किया जाए इसलिए एक छोटी सी कवीता है मैं ज्यादा समय नहीं लूँगा बस ऐसे ही कल कुछ कुछ घटनाय घटी इधर के उधर बात होई तो मेरे मन में अपना ख्याल आ गया जिसको मैंने कल ही अपने पूरी जी पेलिखा था कल मुझे बोलने का मुका नहीं मिला तो मुझे लगा कि कल मिलेगा तो मैं आपको जरूर सुनाने की कोशिश करूँगा मोदे खिर्पया अब फ़क्स लोगों से कहना कि हाला नहीं करना है ध्यान से सुनिये खात बाहर बयान देने में मजा आएगा जैसे ख़ाल मभूब जी वाले पी रहते रिखाने वालों अंग्रेजों से माफी मांगने वालों को बीर बताने वालों मैंने किसी का नाम नहीं लिया है इसलिए बुरा नहीं मालना है जो हत्यारे होंगे उनको बुरा लेगा जो हत्यारे होंगे उनको बुरा लेगा रास्ट पिता रास्ट पिता के हत्यारे को सुबह सुबह आरती दिखाने वालों अंग्रेजों से माफी मांगने वालों को बीर बताने वालों सेना मौदे बोलने का मौका दिया जाए सेना के जवानों को कविटा कंप्लीट करने दीजिए सेना के जवानों को दिन दहारे पुल्वामा में मरवाने वालो सेना के जवानों को दिन दहारे पुल्वामा में मरवाने वालो अर्द सैनिक बलो का पेंशन गटक जाने वालो सेना के ताबूत में घोर कमिशन खाने वालो सेना के ताबूत में घोर कमिशन खाने वालो एलिजा बेच के मौद पर देश का जणडा जुकाने वालो एलिजा बेच के मौद पर देश का जणडा जुकाने वालो अरे सच से क्यों घबराते हो और सच सुनते हूं क्यों भाग जाते हो ज़नवाद